My dear students, welcome back to my channel. आज हम आपको इस वीडियो में कक्षा दस चित्रकला से संबंधित बहुविकल्पीय प्रश्नों के बारे में चर्चा करेंगे, जो आपके बोर्ड एग्जाम के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण साबित होगा। इस वीडियो में हम जो है प्राकृतिक दृश्य चित्रण के बारे में पढ़ेंगे। तो चलिए एक एक करके हम लोग इसको सॉल्व करते हैं। पहला प्रश्न मिला है, निम्नलिखित में से कौन प्राकृतिक दृश्य चित्रण नहीं है? वृक्ष, नदी, मकान, पहाड़। तो देखिए मकान जो है प्राकृतिक दृश्य नहीं है, क्योंकि मकान जो है प्रकृति ने नहीं बनाया है, इंसान ने बनाया है। तो ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा। अगला है, निम्नलिखित में से किनका प्राकृतिक दृश्य चित्रण में महत्वपूर्ण योगदान रहा है? डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, लाला लाजपत राय, नंदलाल बोस और सुभाष चंद्र बोस। तो जो है प्राकृतिक दृश्य चित्रण में जो है नंदलाल बोस का जो है बहुत महत्वपूर्ण योगदान है, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। देखिए टाइपिंग में कुछ जो है मिस्टेक है, ये चित्र जो ये प्रश्न जो है स्पष्ट नहीं आ रहा है, लेकिन आप लोग जो है इसको सुन के ही काम चलाइएगा। देखिए यहाँ पे लिखा है, वातावरण के दूर के दृश्यों को चित्रण में प्रायः किस प्रकार दिखाया जाता है? अस्पष्ट, चटक रंगों में, हल्के रंगों में, धुंधले व अस्पष्ट। तो दूर के जो चित्र होते हैं वो धुंधले व अस्पष्ट होते हैं। ऑप्शन नंबर जाएगा डी पे, धुंधले व अस्पष्ट। अगला प्रश्न देखते हैं, जहां आकाश और पृथ्वी मिलते नजर आते हैं अथवा क्षितिज पर धुंधला दिखाने के लिए किस रंग का प्रयोग किया जाता है? नारंगी रंग, लाल रंग, हल्के बैंगनी रंग, सफेद रंग। तो इसका आंसर हो जाएगा सी ऑप्शन जो सी है वो हल्के रंग होगा, बैंगनी रंग होगा। अगला है, किससे किसके मिश्रण के प्रयोग से चित्रण में कहीं कहीं छाया तथा धब्बे लगा देने से स्वाभाविकता आती है? क्रिसमस, वर्णसाइना, नीला, ये सभी। तो आंसर जाएगा आपका डी, ये सभी। अगला प्रश्न है, झोपड़ियों के चित्रण में छप्परों को प्रायः किस रंग से दिखाया जाना चाहिए? लाल, पीला, नीला, हरा। तो झोपड़ी का जो रंग होता है छप्पर में वो अक्सर पीला दिखाई देता है, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। ठीक है, यह क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है और जो है एक आने की प्रबल संभावनाएं हैं। ठीक है, तो पीला आंसर आपका सही हो जाएगा। अगला है, पानी वाले क्षेत्र के किस भाग को सफ़ेद रंग से दिखाया जाता है? निकट वाले भाग को, दूर वाले भाग को, सामने वाले भाग को या पीछे वाले भाग को? तो जो सफ़ेद की बात की जाएगी तो आंसर जाएगा आपका दूर वाले भाग को, बी ऑप्शन हो जाएगा। कभी-कभी प्रश्न इस तरह से बना दे सकता है कि दूर वाले भाग को किस रंग से दिखाते हैं, तो आंसर जाएगा आपका सफ़ेद रंग। ठीक है, अगला है, चित्रण में रंगों का चुनाव करने में किसके दृश्य स्वाभाविकता आती है? किससे? रंगने से, सोचने से, सतर्कता से, अस्पष्टता से। तो किसमें स्वाभाविकता आती है देखने में? आपकी सतर्कता से। जैसे जितना सतर्क होकर आप बनाएँगे उतना ही अच्छा चित्र आपका दिखेगा। अगला है, चित्रों में प्रायः किसे दर्शाने के लिए काले रंगों का प्रयोग किया जाता है? ऊंचाई, गहराई, घर की छत, आसमान। तो गहराई गहराई रंग को दिखाने के लिए, गहराई को दिखाने के लिए काले रंगों का यूज किया जाएगा। ऑप्शन आपका बी जाएगा। इस प्रश्न को उल्टा भी करके दे सकता है कि जो है कि चित्र में गहराई दर्शाने के लिए किस रंग का प्रयोग करेंगे? तो काले। काले का जो संबंध होगा वो गहराई होगा। अगला प्रश्न है, प्राकृतिक चित्रों के दृश्य में किससे दृश्य की स्वाभाविकता नष्ट होने की संभावना होती है? गलत रंगों के प्रयोग से, रंगों के बेमेल से, अस्पष्ट अस्पष्ट चित्रण से। ये सभी आंसर जाएगा ये सभी, क्योंकि अगर गलत रंग का आप यूज कर रहे हो, रंग आपका मेल नहीं खा रहा है, चित्र स्पष्ट नहीं है, तो इससे स्वाभाविकता क्या होती है? नष्ट हो जाती है। अगला प्रश्न है, दृश्य चित्रण में हल्के शेड को दर्शाने के लिए किस रंग का प्रयोग किया जाता है? नीला, हरा, सफेद, लाल। तो आंसर जाएगा आपका जो है सी जाएगा, क्योंकि हल्के शेड दिखाने के लिए जो है सफ़ेद रंग का यूज किया जाता है। अगर गहरा शेड दिखाना है तो आपका हो जाएगा काला। अगला प्रश्न है, प्राकृतिक चित्रण को बनाने से पहले क्या किया जाना चाहिए? रंग का चुनाव, ब्रश से को ब्रश से साफ करना, रंगों को मिश्रित करना, स्केच तैयार करना। तो प्राकृतिक चित्रण बनाने के लिए सबसे पहले क्या बनाते हैं? स्केच बनाते हैं, ठीक है, उसके बाद रंगते हैं। अगला है, प्राकृतिक दृश्य चित्रण स्वाभाविकता लगते हैं, स्वाभाविक लगते हैं सही रंगों के प्रयोग से, अस्पष्ट चित्रण से, सतर्कता से या ए सभी से। तो आंसर जाएगा आपका ए सभी से। अगला है, उषा काल के आकाश को प्रायः कौन से रंग से चित्रित नहीं किया जाता है? नीले, हरे, धानी हरे, नारंगी। जो उषा काल का आकाश होता है उसको धानी हरे से नहीं रंगा जा सकता है। ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा धानी हरे। अगला है, क्षितिज में गहरापन बढ़ता जाता है निकट जाने पर, दूर जाने पर, दिन में देखने पर, रात में देखने पर। जो क्षितिज होता है उसमें गहरापन बढ़ता है दूर जाने पर। अगला है, मैदानी क्षेत्र की पगडंडियों को कौन से रंग से चित्रित किया करना चाहिए? Burnt sienna, viridian green, crimson, sap green. तो मैदानी क्षेत्र की जो पगडंडियाँ होती हैं उसको हम लोग वर्णट साइना से रंगते हैं। ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। अगला प्रश्न है, पहाड़ों की निकटता को किस रंग से दिखाया जाता है? काला, सफ़ेद, अल्ट्रामैराइन, क्रिम्सन। तो पहाड़ियों की जो निकटता होता है उसको अल्ट्रामैराइन से दिखाते हैं। ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा।
देखिए चित्र स्पष्ट नहीं है अक्षर, इसलिए आप उसको जो है सुन के ही याद कर लेंगे। आप चाहें तो उसको बना भी सकते हैं। आकाश में कुछ भाग को बिना रंगे ही छोड़ दिया जाता है, जिससे आप जो है होता है, जिससे आभा होता है, चंद्रमा का, बादल का, तारे का, क्षितिज का। ठीक है, आकाश में कुछ भाग को बिना रंगे छोड़ दिया जाता है, जिससे आभा होता है कि कौन सा आभा बनता है? तो बादल का। ठीक है, अगला प्रश्न है गगन, गगनेंद्र नाथ ठाकुर, ये रविंद्रनाथ ठाकुर के भतीजे थे। गगनेंद्र नाथ ठाकुर का संबंध किस प्रकार के चित्रण से है? प्राकृतिक दृश्य चित्रण, आलेखन, स्मृति चित्रण या मानव चित्रण? तो गगनेंद्र नाथ टैगोर का जो संबंध था वो प्राकृतिक दृश्य चित्रण, ऑप्शन नंबर ए जाएगा सही। अगला है, जल रंग के चित्रण में किस रंग का प्रयोग किया जाता है? नीले रंग, लाल रंग, हल्के और पतले रंग, गुलाबी रंग। तो जल रंग जो होते हैं वो हल्के और पतले रंग का यूज किया जाता है और यह पारदर्शी रंग में आते हैं। अगला प्रश्न देखें, देश के किस राज्य के चित्रकारों को प्राकृतिक दृश्य चित्रण में महत्वपूर्ण योगदान रहा है? महाराष्ट्र, उत्तर प्रदेश, बंगाल, राजस्थान। आंसर जाएगा राजस्थान, बंगाल। जो है बंगाल के ही सबसे ज़्यादा चित्रकार थे, जिसमें अवनींद्रनाथ टैगोर, नंदलाल बोस, क्षितींद्रनाथ मजुमदार, ठीक है, बहुत से चित्रकार रहे हैं। बंगाल शैली में ही जो है जल रंगों का प्रचलन हुआ है। अगला देखेंगे, आधुनिक प्राकृतिक दृश्य चित्रण में किसका प्रभावकारी योगदान रहा है? मथुरा कला, नागर शैली, राजस्थानी कला, पाश्चात्य शैली। जो पश्चिमी शैली होती है, पाश्चात्य शैली, इसमें जो है प्राकृतिक दृश्य चित्रण का प्रभावकारी योगदान रहा है। अगला प्रश्न देखें, मैदानों एवं घास स्थलों को सामान्यतः किस प्रकार के चित्रण में दिखाया जाता है? आलेखन, मानवकृत चित्रण, प्राकृतिक दृश्य चित्रण, स्मृति चित्रण। आंसर जाएगा आपका प्राकृतिक दृश्य चित्रण, क्योंकि मैदान और घास क्या होते हैं, प्रकृति द्वारा बनाए जाते हैं। ठीक है, ये सब प्राकृतिक दृश्य चित्रण के अंतर्गत आते हैं। अगला है, प्राकृतिक दृश्यों के चित्रण में सामान्यतः सपाट ब्रश का प्रयोग किया जाता है। लकड़ी दर्शाने में, पशु चित्रण में, पहाड़ों के चित्रण में, मैदानों के चित्रण में जो सपाट ब्रश का यूज होता है वो लकड़ी दर्शाने में किया जाता है। ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। अगला है, सफ़ेद बर्फ के क्षेत्रों को किस रंग से दिखाया जाता है? बैगनी, सफ़ेद, लाल, हरा। तो सफ़ेद बर्फ है तो सफ़ेद ही से दिखाएंगे, तो आंसर आपका जाएगा बी, सफ़ेद। अगला प्रश्न है, प्राकृतिक दृश्य दृश्यों में के चित्रण में किसका अनुपालन करना चाहिए? हल्के रंगों का प्रयोग, गहरे से हरी, हल्के से गहरे रंगों का प्रयोग का, गहरे रंगों का, मिश्रित रंगों का। जो प्राकृतिक दृश्य चित्रण होता है उसमें हल्के से गहरे रंगों का प्रयोग करते हैं, पहले हल्का करते हैं फिर गहरा करते हैं।
अगला प्रश्न है, प्राकृतिक दृश्य चित्रण में क्षितिज के निकट मैदानों का कौन सा को किस रंग से जो है चित्रित किया जाता है? जो प्राकृतिक दृश्य चित्रण है, क्षितिज के निकट मैदान को कौन से रंग से चित्रित किया जाता है? काले रंग से, बैंगनी रंग से, लेमन येलो, वेरिडियन से। तो आपका हो जाएगा answer lemon yellow, option number C हो जाएगा। आते हैं अगला, झोपड़ी के चित्रण में दरवाजों को किन रंगों के घो, हल्के घोल जो है घोल में दिखाया जाना चाहिए? पीले, नीले, हरी बैंगनी, गहरी बैंगनी, वर्ण साइना और अल्ट्रामैराइन, हरे से हरे और नीले हो जाएगा। ठीक है, तो झोपड़ी के चित्रण में दरवाजों को किन रंगों के हल्के घोल से दिखाया जाता है? वंड साइना और अल्ट्रामैराइन, ऑप्शन नंबर सी जाएगा। अगला प्रश्न है, प्राकृतिक वृक्षों को सामान्यतः किस रंग से दिखाया जाता है? लाल, हरा, काला, नीला। तो, तो जितने भी वृक्ष होते हैं वो हरे ही ज़्यादातर दिखाई देंगे। आंसर जाएगा आपका बी, हरा पे। अगला है, आकाश में किसे दर्शाने के लिए हल्के रंगों का प्रयोग किया जाता है? प्रकाश की कमी, सजीवता, प्रकाश की बहुलता, संध्या काल। तो प्रकाश की बहुलता यानी ज़्यादा प्रकाश दिखाने के लिए में हल्के रंगों का यूज किया जाता है। तो आंसर जाएगा आपका सी, प्रकाश की बहुलता। ऐसे भी प्रश्न घुमा के ले सकता है कि प्रकाश की बहुलता दर्शाने के लिए किस रंग का यूज करेंगे, तो आप बताएंगे हल्के रंगों का। अगला प्रश्न है, देश में प्रकृति चित्रण का सजीव रूप कहाँ के कलाकारों की साधना का प्रतिकला के रूप में then है? बंगाल, बिहार, राजस्थान, मध्य प्रदेश। आंसर जाएगा आपका ए, बंगाल। ठीक है, बंगाल के ही कलाकारों द्वारा जो है प्रकृति चित्रण का प्रचलन हुआ है। अगला देखेंगे, निम्नलिखित में से किसने प्रकृति चित्रण की महत्ता को बढ़ाने में महत्वपूर्ण योगदान दिया? अविन्द्रनाथ टैगोर, नंदलाल बोस, गगनेंद्रनाथ टैगोर, ये सभी। तो आंसर जाएगा ये सभी, ये सभी जो है बंगाल शैली के कलाकार रहे हैं। तीसरा प्रश्न है, प्राकृतिक दृश्य चित्रण को आधुनिक सशक्त सशक्त एवं प्रभावशाली बनाने में किसका महत्वपूर्ण योगदान रहा है? गंधार कला का, मथुरा कला का, पाश्चात्य कला का, मुगल कला का। तो जो प्राकृतिक दृश्य चित्रण है उसको आधुनिक सशक्त बनाने में जो है पाश्चात्य कला का योगदान रहा है। ऑप्शन नंबर जाएगा सी पी। अगला है, वातावरणीय परिप्रेक्ष्य के सिद्धांत के अनुसार निकट की वस्तुओं का रंग कैसा होना चाहिए? रंगहीन, चटक, अस्पष्ट, चटक एवं अस्पष्ट। तो देखें ध्यान से कि जो निकट की वस्तु होती है वो हमें चटक भी दिखाई देती है और अस्पष्ट दिखाई देती है। लेकिन अगर आपसे प्रश्न पूछ लेता कि दूर की वस्तु, तो जो है धूमिल हो जाएगा और अस्पष्ट हो जाएगा। ठीक है, तो दूर की वस्तु में धुंधला दिखता है और अस्पष्ट दिखाई देता है। ऐसे भी प्रश्न बना के पूछ सकते। देखिए उसी प्रकार से प्रश्न आ गया ये कि प्राकृतिक दृश्य चित्रण में दूर की वस्तुओं को किस प्रकार के रंगों से रंगा जाता है? लाल रंग, काला रंग, धुंधला, अस्पष्ट, सफ़ेद। तो हो जाएगा धुंधला व अस्पष्ट। लेकिन इसके पहले हमने क्या बताया था? निकट के लिए तो चटक एवं अस्पष्ट था। अगला है, प्राकृतिक दृश्य चित्रण में मुख्य रूप से किसे शामिल किया जाता है? आकाश, मैदान, नदी, पहाड़, ये सभी। तो प्राकृतिक दृश्य चित्रण में इन सभी का यूज किया जाता है, इनको शामिल किया जाता है। तो ऑप्शन नंबर जाएगा डी, ये सभी। अगला प्रश्न है, प्राकृतिक दृश्य चित्रण में जल रंग प्रायः किस रूप में प्रयोग किए जाते हैं? गहरे रंग, हल्के व पतले रंग, काले रंग, सफेद रंग। तो जो जल रंग होते हैं वो हल्के एवं पतले रंग से बनाते हैं। अगला है, प्राकृतिक चित्रण में आकाश के ऊपरी भाग को किस रंग से प्रदर्शित किया जाता है? नीला, पीला, काला, हरा। तो आकाश जो है नीला हो तो इसलिए इसको नीले से दिखाते हैं। अगला प्रश्न है, आकाश में बादलों का प्रभाव दिखाने के लिए कुछ भाग को किस रंग से रंगा जाता है अथवा बिना रंगे छोड़ दिया जाता है? सफ़ेद, काला, नीला, बैगनी। तो सफ़ेद, क्योंकि सफ़ेद रंग का पेज भी होता है इसलिए हम लोग सफ़ेद दिखाने के लिए हम सफ़ेद को ही छोड़ देते हैं। ऑप्शन नंबर ए जाएगा आपका। अगला है, दृश्य चित्रण में क्षितिज के पास मैदानों का रंग किस प्रकार का होता है? Chrome yellow, sap green, lemon yellow, viridian. तो क्षितिज के पास का जो मैदान होता है वो लेमन येलो से होता है। अगला है, मैदानों के चित्रण में इसके किनारों पर किसके मिश्रण का प्रभाव महत्वपूर्ण होता है? Viridian green, burnt sienna, crimson, crimson, ये सभी। तो आंसर जाएगा ये सभी। ज़्यादातर विकल्प में आपका ये सभी अगर देखने को मिले तो ज़्यादातर केसों में ये सही होता है। अगला है, मैदान, मैदानों के रास्ते और पगडंडियों को सामान्यतः किस रंग से दर्शाया जाना चाहिए? लाल रंग, पीला रंग, नारंगी रंग, बैंगनी रंग। तो मैदान के जो रास्ते होते हैं, पगडंडी होते हैं, उनको हम नारंगी रंग से दर्शाते हैं। ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। अगला प्रश्न है, झोपड़ियों के चित्रण में छप्परों में किस रंग का प्रयोग किया जाना चाहिए? सफ़ेद रंग, गुलाबी रंग, कोबाल्ट ब्लू, पीला। तो छप्परों को दिखाने के लिए पीला रंग का यूज किया जाता है। अगला है, चित्रण में प्रायः मकान के दरवाजों एवं जंगलों को किसके हल्के घोल से दिखाया जाना चाहिए? क्रिम्सन एवं अल्ट्रामैराइन, लाल एवं पीला, वन साइना एंड अल्ट्रामैराइन, ये सभी। आंसर जाएगा आपका burnt sienna and ultramarine C हो जाएगा।
चलिए अगला है, पानी वाले क्षेत्र के दूर वाले भाग को दिखाने के लिए किसका प्रयोग किया जाना चाहिए? कोबाल्ट ब्लू, अल्ट्रामाराइन, काले रंग, सफ़ेद रंग। तो दूर के भाग को सफ़ेद रंग से दर्शाते हैं। अगर ऐसे पूछता कि पानी के सफ़ेद भाग को दर्शाने के लिए कौन से भाग को दिखाएँगे, तो बताएँगे दूर वाले भाग को। ठीक है, जब पानी दूर हम बनाते हैं, दूर दिखाना होता है तो वहाँ पे सफ़ेद होता है और पास वाला नीला दिखाई देता है। अगला है, पहाड़ियों को किस रंग से चित्रित कर प्रदर्शित किया जाता है अथवा दिखाया जाता है? बैगनी, काले, पीला, नारंगी। तो पहाड़ियों को बैगनी रंग से दिखाया जाता है। अगला प्रश्न है, अल्ट्रामाराइन और वेरिडियन ग्रीन से सामान्यतः पहाड़ों की किस स्थिति को दिखाया जाता है? पहाड़ों की निकटता को, पहाड़ों की दूरस्थ स्थिति को, पहाड़ों की लंबाई को, पहाड़ों की चौड़ाई को। तो बताएँगे आंसर आपका ए हो जाएगा, पहाड़ों की निकटता को। अगला है, पेड़ों के चित्रण के संबंध में कौन सा कथन सही नहीं है? पेड़ों को हरे रंग से दिखाया जाता है, ये सत्य है। दूर के पेड़ों को धुंधला दिखाई देता है, ये भी सत्य है। निकट के पेड़ों को लाल रंग से दिखाया जाता है, तो लाल रंग का कोई पेड़ नहीं होता, ये आपका गलत हो जाएगा, आपको गलत बताना था तो ऑप्शन आपका सी हो जाएगा। अगला प्रश्न है, उषा काल का आकाश सामान्यतः किस रंग से चित्रित किया जाता है? हल्के नीले, पीले, नारंगी, ये सभी। तो आपका जाएगा आंसर ये सभी। अगला है, आकाश में प्रकाश की बहुलता को दर्शाने के लिए किस प्रकार के रंगों का प्रयोग किया जाता है? गहरी काली, हल्के रंग, सफ़ेद रंग, बैंगनी रंग। तो प्रकाश की बहुलता भी हमने बताया कि प्रकाश की बहुलता को जो है हल्के रंग से दिखाते हैं। ऐसे भी प्रश्न पूछा जा सकता है कि हल्के रंग से दिखाते हैं क्या, तो प्रकाश की बहुलता। अगला प्रश्न है, संध्या काल यानी शाम के समय का, उषा काल सुबह का समय होता है। संध्या काल में आकाश के रंग अधिक चम चटकीले होते हैं, जिसमें किस रंग का आभास होता है? पीला, नारंगी, लाल, ये सभी। आंसर जाएगा ये सभी। जो संध्या काल होता है इसमें पीला, नारंगी, लाल सभी प्रकार की जो आसमान दिखाई देते हैं। बाईसावा है कि शरद ऋतु की रात का चित्रण करने में किसका उपयोग किया जाता है? शरद माने ठंडी होता है, तो बैंगनी रंग, गहरी गहरा हरा रंग, हरा रंग, नीला रंग। तो जो शरद ऋतु की रात होती है ठंडी की, उसको हम लोग बैंगनी रंग से दिखाते हैं। अगला है, प्राकृतिक दृश्यों के चित्रण में निम्न में से कौन सी सावधानियों को ध्यान में रखना चाहिए? लकड़ी को दर्शाने में सपाट ब्रश का प्रयोग, रंगों के चुनाव में शीघ्रता न करना, हल्के से गहरे रंग की ओर बढ़ना, ये सभी। तो आंसर जाएगा आपका डी, ये सभी। जब अभी जब भी आप प्राकृतिक दृश्य रंगें तो उसको जो है इतनी सावधानियों का प्रयोग करना चाहिए। लकड़ी दर्शाने के लिए सपाट ब्रश। यहाँ से प्रश्न बन सकता है कि लकड़ी को दर्शाने में किस ब्रश का यूज करेंगे, तो सपाट ब्रश का।
अगला प्रश्न है आपका, दृश्य प्राकृतिक चित्रण में गहराई को दर्शाने में सामान्यतः किस प्रकार के रंगों का प्रयोग किया जाना आवश्यक है? पीले रंग, काले रंग, बैंगनी रंग, हरे व गहरे काले। तो गहराई जब भी दिखाना होगा तो गहराई काले रंग से दिखाते हैं, इस बात को ध्यान रखेंगे, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। अगला है, प्राकृतिक दृश्य चित्रण में हल्के एवं गहरी शेड देने से किस प्रकार के रंगों का विशेष महत्व होता है? लाल, पीला, नीला, सफ़ेद, सफ़ेद, काला, हरा, सफ़ेद, काला। तो यहाँ पे सफ़ेद एवं काला हो जाएगा, क्योंकि जब भी शेड देते हैं तो शेड जो है छाया होती है तो उसको हम लोग काला से दिखाते हैं, प्रकाश दिखाना होता है सफ़ेद, इसलिए सफ़ेद काला हो जाएगा। तो इस प्रकार हमने इस वीडियो में कम से कम जो है पचास से साठ क्वेश्चनों को जो है सॉल्व करवाया है, जो प्राकृतिक दृश्य चित्रण से संबंधित है और जो आपके बोर्ड एग्जाम में आने की प्रबल संभावनाएं होंगी। आपके बोर्ड एग्जाम में जो है बीस मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन पूछे जाएंगे, जिसमें आपको तीन पैटर्न मिलेंगे, दस प्राकृतिक दृश्य चित्रण की, दस आलेखन की, दस प्राविधिक कला की, जिसमें से आपको दस करने हैं और दस आता है इसमें चित्रण से। तो हमने जो है सभी पार्टों पार्ट के वीडियो बना रखे हैं, यदि आप लोग नहीं देखे हैं तो चैनल के प्लेलिस्ट में जाके आप लोग सभी वीडियो को देख सकते हैं, उससे आपको बोर्ड एग्जाम में काफ़ी मदद मिलेगा। I hope ये वीडियो आपको समझ में आया होगा। अगर ये वीडियो आपको समझ में आए तो उसको लाइक शेयर कमेंट करें और कमेंट के माध्यम से बताएं कि आपको वीडियो कैसा लगा, ताकि हम आपके लिए और अच्छे अच्छे वीडियो बनाते रहें। तब तक के लिए take care, thank you, good bye.